मैं आप सब से कहना चाहती हूँ, आप समार सेविका हैं, आप अध्यापक हैं, आप एक नोजवान महिला हैं जो आप अपना भविश्य बनाना चाहती हैं, आप प्रेस में हैं, अगर आप बदलाव चाहती हैं तो इंतजार मत करिए, आपकी सुरक्षा कोई ने करने वाला, समय आता है, तो सुरक्षा उनकी होती है, जो आपको कुचलते हैं, आज सत्ता का नाम ये है, कि आप खुले आम, पूरे पबलिक के सामने लोगों को कुचल सकते हैं, ये सत्ता बन गई है, ये गलत है, ग्रिना का बोल बाला है, नफ्रत का बोल बाला है, गलत है, इसको महिल मैं इसलिए बदल सकती है क्योंकि करुना भाव सेवा भाव और द्रिर्टा शक्ति सबसे ज़्यादा महिलाओं में है मैं आपसे कहना चाहती हूं राजनीती में आओ मुझसे कंधा से कंधा मिलाओ मैं जानती हूं कि आपके संघर्ज क्या है मैंने प्रेस की सहेलिया यहां है म मैं जानती हूं मैं आपको देखती हूं सुबे से शाम तक आप कैसे दोड़ती हैं किन परिस्टितियों में जब सीतापूर में बीच रात में अन्धेरा था मुझे घेर लिया पुलिस कर्मी में महिला पुलिस कर्मी थी मुझे घेरा मुझसे लड़ी मैं भी भेड़ गई से उसके बाद मुझे उन्होंने जीप में बिठाया और अंदेरी रात में सिर्फ में वो दोनों और दो कॉंस्टिबल मुझे सीतापुर के पीएसी कॉंपाउंड में ले गए एक का नाम मधू था एक का नाम पूजा ये निर्ने उनके लिए भी है क्योंकि मैं समझी कि चार बजे तक चार बजे सुबह तक ड्यूटी पे थी उनकी एक अफसर जिनकी पोस्टिंग सीतापुर में थी लेकिन जिनकी बूरी मां अकेली नौइडा में रहती है कितना संघर्ष करना होता है महिलाओं के को कौन करेगा ये संघर्ष आपके साथ अगर आप एक जुट नही होंगी अगर देश को जातिवाद और धर्म की राजनीती में से निकाल कर विकास की राजनीती की और ले जाना है अगर देश को समता की राजनीती की और ले जाना है भागीदारी की राजनीती की और ले जाना है तो महिलाओं को आगे बढ़ना पड़ेगा आपको खुद य काम करना पड़ेगा आगे बढ़िये